So hey everyone, welcome back to Adroit Competitive Classes और मैं हूं मिशा। जैसा कि आपको पता है हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो टॉपिक चल रहा है आर्टिकल का। और जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आज मैं आपको क्या कराऊंगी, आज मैं आपको आर्टिकल के प्रैक्टिस सेट कराऊंगी, बट साथ साथ मैं आपको पूरा आर्टिकल बहुत ही ब्रीफ में समझा देती हूँ, जिसमें मैं आपको बता रही हूँ कि देखिए आर्टिकल कितने टाइप के थे, आर्टिकल क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, आर्टिकल जो है ना वो लगता है सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पहले। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही याद रखनी है, ये किससे का यूज़ किया है। तो ये चीज़ बस इतना ही कॉन्सेप्ट, पूरा आर्टिकल पे अगर आपने इस कॉन्सेप्ट को समझ लिया कि जो चीज़ हमें निश्चित तौर पे पता है तो आर्टिकल दा का यूज़ करेंगे, और अगर हमें कोई चीज़ अनिश्चित तौर पे यानी उस नाउन के बारे में हमें कंफर्मेशन नहीं है तो हम किसका यूज़ करते हैं, ए और ए एन का यूज़ करते हैं। और साथ ही साथ मैंने आपको एक्सेप्शनल केस भी बता दिए थे कि अगर कोई नाउन निश्चित है लेकिन फिर भी हम उसके साथ दा का यूज़ नहीं करते, जैसे कि लंच हो गया, डिनर हो गया, लैंग्वेज हो गई, इंग्लिश, कोई भी लैंग्वेज है उससे पहले हम आर्टिकल दा का यूज़ नहीं करते, कोई भी सब्जेक्ट हो गया उससे पहले आर्टिकल दा का, मतलब वो सारे एक्सेप्शनल केस जो है वो मैंने आपको कल की क्लास में करा दिया था। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब हम आते हैं ए और ए एन पे, ये कैसे यूज़ होते हैं। ए यूज़ होता है व्यंजन के साथ, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कॉन्सोनेंट बोलते हैं। और ए एन किसके साथ लगता है, वोवल साउंड के साथ लगता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्वर बोलते हैं। और हमारे वोवल साउंड क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू, इसको हम क्या बोलते हैं, स्वर बोलते हैं। अब देखिए कभी भी जो आने वाला नाउन है उसको पहले प्रोनाउंसिएशन कर, मतलब प्रोनाउंस करके देखिए, ये चीज़ मैंने आपको फर्स्ट क्लास में कही थी। अगर उसका साउंड इसमें से कुछ आ रहा है, अगर इसमें से कोई भी साउंड आ रहा है तो हम सिर्फ और सिर्फ एन का यूज करेंगे। लेकिन अगर ए टू जेड लेटर में से इन वोवल साउंड को छोड़ के फिर कोई भी साउंड आ रहा है, यानी व्यंजन का साउंड आ रहा है, तो हम किसका यूज करते हैं, ए का यूज करते हैं। तो ये है हमारा आर्टिकल का बिल्कुल एक ब्रीफ छोटा सा। तो आज मैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट लाई हूँ और उस प्रैक्टिस सेट को हम कर लेते हैं। लेकिन एक चीज़ और मैं मेंशन कर देती हूँ, शायद लास्ट क्लास में वो छूट गया था, बट मैंने वो एडजेक्टिव के टॉपिक में पूरा कंप्लीट कराया हुआ है, जिन्होंने वो क्लास भी नहीं देखी वो जाके चेकआउट कर सकते हैं। देखिए एडजेक्टिव में ना एक डिग्री थी कंपैरेटिव और एक थी सुपरलेटिव डिग्री। एक कौन सी थी, सुपरलेटिव डिग्री। तीन तरीके की होती है, एक होती है पॉजिटिव, एक कंपैरेटिव, एक सुपरलेटिव। पॉजिटिव वो होती है जो सिंगुलर नाउन के बारे में अच्छा या बुरा बता दे, उसको हम क्या बोलते हैं, पॉजिटिव डिग्री। लेकिन कंपैरेटिव डिग्री क्या होती है, जो दो लोगों के बीच में या दो किसी भी चीज़ के बीच में कंपैरिजन बताता है, उसको हम क्या बोलते हैं, कंपैरेटिव डिग्री। और उसका कीवर्ड क्या था, then था। लेकिन अगर सुपरलेटिव डिग्री का मतलब क्या होता है, सुपर यानी कि जो सब में से क्या बता दे, बिल्कुल एक बेस्ट बता दे, उसको हम क्या बोलते हैं, सुपरलेटिव डिग्री बोलते हैं। अब मैंने आपको कीवर्ड बताया था कि सुपरलेटिव डिग्री से पहले हम हमेशा किसका यूज करते हैं, दा का। तो ये दा क्या है यहाँ पे, आर्टिकल है। तो एक पॉइंट तो ये है कि सुपरलेटिव डिग्री से पहले भी हमेशा किसका यूज होता है, आर्टिकल दा का यूज होता है। दूसरा पॉइंट कि कंपैरेटिव डिग्री में अगर दो में से भी बेस्ट के बारे में बात आ जाए तब हम कंपैरेटिव डिग्री से के पहले भी हम किसका यूज करते हैं, दा का। ये है एक्सेप्शनल केस, कई लोगों को ये नहीं पता कि हम कंपैरेटिव डिग्री में दा कैसे लगा सकते हैं। अगर दो में से भी, जैसे मैं कहूँ कि भाई मेरे पास दो चॉइसेस है किसकी, पेन की, एक ब्लू एक वाइट, इन दो में से भी मेरे लिए बेस्ट कौन सा है, ये ब्लू पेन मेरे लिए बेस्ट है, तो मैं क्या करूंगी, the better one, the blue is the better one, यानी कि मैंने कंपैरेटिव डिग्री के साथ भी क्या लगा दिया, दा लगा दिया, क्योंकि मैं इन दोनों से भी मतलब बेस्ट के बारे में बात कर रही हूँ, तो कंपैरेटिव डिग्री के साथ भी हम तब किसका यूज करते हैं, दा का यूज करते हैं। और फिर केस किसका आता है, एडजेक्टिव में ही आता है फ्यू, अ फ्यू और the few. अब देखिए ये जो अ फ्यू और the few है ना, ये भी क्या है, आर्टिकल है। ऐसे ही लिटिल, अ लिटिल, जिन्होंने इसकी क्लास नहीं देखी है वो जाके वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और तीसरा क्या है, the little. इन दोनों का ही मतलब क्या होता है, मतलब अधिक या ज्यादा। ये लगता है काउंटेबल नाउन के साथ और ये लगता है किसके साथ, मतलब कम संख्या में क्या होते हैं ये, कम, ज्यादा नहीं सॉरी कम। और ये किसके साथ लगते हैं, ये लगते हैं अनकाउंटेबल नाउन से पहले। किससे पहले लगते हैं, अनकाउंटेबल नाउन से पहले। अब देखिए फ्यू और लिटिल एक समझ लीजिए, दूसरा अपने आप समझ आ जाएगा। फ्यू लगता है नेगेटिव सेंटेंस के लिए, यानी कि बिल्कुल ना के बराबर, कि कुछ भी नहीं है, जिसको हम बता ही नहीं सकते कि कितना है। आ लिटिल होता है इससे थोड़ा ज्यादा, यानी कि बस थोड़ा ज्यादा, यानी कि कुछ बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, कुछ बोल सकते हैं। लेकिन जो the little होता है वो बताता है कि इतना जिसको हम पॉइंट आउट कर सके। बस same case few, a few और the few का भी है, बस नाउन क्या हो जाता है, काउंटेबल। फ्यू का मतलब भी नेगेटिव के लिए लगता है, यानी बिल्कुल ना के बराबर। अ फ्यू का मतलब होता है कुछ और the few का मतलब होता है इतना जितना हम पॉइंट आउट करके बता सके। जैसे कि देखिए एक ग्लास है, एक ग्लास है, इधर एक ग्लास है और इधर एक ग्लास है, ठीक है। मैं इसमें कहूँ कि कुछ बूंदे हैं पानी की, क्या आप बता सकते हैं? क्या आप उस पानी को पी सकते हो? नहीं पी सकते, यानी उस बूंद को आप काउंट भी नहीं कर सकते। तो वो क्या है, ग्लास में कितना पानी है, अ लिटिल। लेकिन अगर मैं कहूँ भाई ग्लास में इतना पानी है, क्या आप इसको भी काउंट कर सकते हो? नहीं कर सकते, लेकिन हाँ आप बता सकते हो कि ग्लास में कुछ यानी थोड़ा बहुत पानी है, तब हम क्या लगाएंगे, अ लिटिल, क्योंकि नेगेटिव नहीं है, बिल्कुल ना के बराबर पानी के उससे कुछ नहीं हो सकता। लेकिन अगर मैं कहूँ आपके ग्लास में इतना पानी है कि इतना पानी है जितना कि आप पियोगे तो आपकी प्यास बुझ जाएगी, यानी मैंने पॉइंट आउट करके बता दिया, तब हम किसका यूज करेंगे, the few का यूज द लिटिल का यूज करेंगे। तो ये दो केसेस मैंने आपको बता दिए जिसमें हम फ्यू, लिटिल और मतलब आर्टिकल ए और ए एन या द का यूज होता है। अब हम आते हैं प्रैक्टिस सेट पे। तो प्रैक्टिस सेट में पहला क्वेश्चन कहता है the loss of jobs is regarded by some as an necessary evil in the fight against inflation. अब देखिए इसमें जो सेंटेंस है, अब देखिए सेंटेंस क्या कह रहा है, द लॉस ऑफ जॉब्स। अब देखिए यहाँ पे बात किसकी कर रहा है, द नेसेसरी इविल की, एन नेसेसरी इविल की। किसकी बात कर रहा है, एन नेसेसरी इविल की बात कर रहा है। नेसेसरी का मतलब होता है जरूरी। नाउन में साउंड किसका आ रहा है, एन, मतलब जो लेटर है वो क्या है, एन है, और प्रोनाउंसिएशन भी क्या आ रही है, नेसेसरी यानी कि न। तो क्या ये वोवल साउंड का साउंड आ रहा है, नहीं। तो इसने यहाँ पे क्या लगा दिया, एन लगा दिया, जबकि यहाँ पे क्या आना चाहिए था, अननेसेसरी ईवल आना चाहिए था, क्योंकि हमारा जो प्रोनाउंसिएशन साउंड है वो वोवल साउंड में से नहीं आ रहा, इसीलिए यहाँ पे गलती क्या थी, आर्टिकल की। यहाँ पे एन नहीं आएगा, क्या आएगा, ए, और एरर पार्ट क्या हो गया, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है it is a quarter to ten by my watch. वो अपने वॉच में क्या बता रहा है, टाइम बता रहा है क्वार्टर टू टेन। और ऊपर से यहाँ पे देखिए उसने यहाँ पे क्या लगा दिया, ए लगा दिया। और मैंने आपको कहा था ए और ए एन जो होता है वो हमेशा सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पहले आता है। जैसे कि अगर मैं कहूँ there are, there are a fifty boys in my class, मैंने कह दिया भाई there are fifty boys in my class. यहाँ पे मैं नाउन का काउंट क्या दे रही हूँ, फिफ्टी बॉयज है। ये नाउन क्या, प्लूरल। क्या मैं इससे पहले आर्टिकल, सिंगुलर आर्टिकल लगा सकती हूँ, ए और ए एन? तो इसीलिए यहाँ पे एरर क्या हो गया, यहाँ पे ए और ए एन या किसी भी आर्टिकल का यूज नहीं होगा। तो यहाँ पे हम सिंगुलर नाउन से पहले हम तब क्या लगाते हैं, आर्टिकल लगाते हैं। और ये किसको डिनोट कर रहा है, ये बता रहा है प्लूरल नाउन को, क्योंकि टेन, टेन का मतलब क्या होता है, दस। तो यहाँ पे ए का यूज यानी मतलब किसी भी आर्टिकल का यूज नहीं होना चाहिए था। तो एरर पार्ट क्या था इसमें, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है Geeta doesn't usually wear jewelleries but yesterday she wore a, she wore ring. वो क्या कह रही है कि गीता ना जनरली मतलब यूजुअली कभी भी क्या नहीं करती, कोई भी ज्वेलरी नहीं पहनती, लेकिन कल उसने क्या पहनी थी, रिंग पहनी थी। और हम क्या बोलते हैं, जैसे हम बोलते हैं ना आई एम अ बॉय, तो ये क्या होगा, शी वॉर अ रिंग, यानी कि रिंग क्या है, सिंगुलर नाउन है, और सिंगुलर नाउन से पहले क्या आता है, रिंग यानी एक अंगूठी, अंगूठी अकेली है, और सिंगुलर नाउन से पहले हम क्या लगाते हैं, क्या लगाते हैं, आर्टिकल लगाते हैं। और रिंग में साउंड किसका आ रहा है, र का आ रहा है, इसीलिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, अ रिंग लगाएंगे। इसलिए हमारा एरर पार्ट क्या हो गया, ऑप्शन सी।
नेक्स्ट है of the two sisters she is better और फिर दे रहा है नो एरर कि भाई ऑफ दी टू सिस्टर्स कि भाई दो में से कौन सी, यह वह वाली लड़की जो है वो बेटर है। अभी ही रूल मैंने आपको क्लियर किया कि जब दो में से भी हमें बेस्ट चुनने की बात आ जाए तो हम कंपैरेटिव डिग्री से पहले भी किसका यूज करते हैं, आर्टिकल the का यूज करते हैं। तो यहाँ हम क्या बोलते हैं, of the two sister she is the better one, या she is the better, कि भाई इन दोनों में से जो वह लड़की है वो क्या है, बेटर है। तो यहाँ पे बेटर से पहले क्या आना चाहिए था, आर्टिकल the आना चाहिए था, और एरर पार्ट क्या हो गया, option C. Next, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्या, he is the best worker of the factory but unfortunately least paid. अब देखिए सेंटेंस क्या कह रहा है कि he is the best worker, वो क्या बता रहा है, बेस्ट यानी डिग्री कौन सी है, सुपरलेटिव डिग्री है। और आपको पता है सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा क्या आता है, आर्टिकल the आता है। क्या दे रखा है, बिल्कुल सही है। वो क्या कह रहा है, he is the best worker in the factory, मतलब पूरी फैक्ट्री में वो सबसे बेस्ट वर्कर है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसको जो पैसा मिल रहा है ना वो क्या है, सबसे लीस्ट। मतलब लो का कौन सी डिग्री फॉर्म यूज करिए, लीस्ट यानी कि सुपरलेटिव डिग्री, और लीस्ट का मतलब होता है सबसे कम, और सबसे कम के लिए हम यहाँ पे क्या लगाएँगे, सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा क्या लगता है, आर्टिकल the लगता है, और लीस्ट सुपरलेटिव डिग्री है, तो यहाँ पे एरर पार्ट क्या हो गया, ऑप्शन सी। देखिए छोटे छोटे से ही एरर है, अगर हम इसको अच्छे से पढ़ते होते ना रूल को, जिसमें मैंने आपको मेन कॉन्सेप्ट समझा दिया है कि मेन कॉन्सेप्ट क्या है, डेफिनेट और इनडेफिनेट का, सिंगुलर और प्लूरल का। अगर प्लूरल चीज़ आ रही है आर्टिकल का यूज़ नहीं होगा, सिंगुलर आ रही है तो उसके साथ हम आर्टिकल का यूज़ करेंगे। और फिर डिग्री, ठीक है, फ्यू अ फ्यू वाले केस मैंने सारे बता दिए, एक्सेप्शनल केसेस भी मैं साथ साथ बताती हुई चल रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, he has come out with an unique proposal for his friend, कि भाई वह कैसे आया है, वो आया है किसके साथ, एक यूनिक प्रपोजल के साथ अपने फ्रेंड्स के लिए। और यहाँ पे देखिए यूनिक प्रपोजल से पहले क्या लगा हुआ है, एन लगा हुआ है। और यूनिक में देखिए बेशक जो ये यू है ये किसको डिनोट कर रहा है, वोवल को, लेकिन अगर मैं इसको प्रोनाउंस करके देखूँ तो यूनिक में साउंड किसका आएगा, या का आएगा, और या के लिए हम कभी भी आर्टिकल एन का यूज नहीं करते, किसका यूज करते हैं, आर्टिकल ए का यूज करते हैं। तो यहाँ पे यूनिक से पहले क्या आना चाहिए था, ए आना चाहिए था, जो क्या बताता, proposal for, he has come out with a unique proposal, या जैसे हम बोलते हैं ना he is a unique person, तो हम अ यूनिक डेली लाइफ में भी अ यूनिक बोलते हैं, ना कि एन यूनिक। तो हमारा एरर पार्ट क्या हो गया, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, whole world is today facing the threat of extincting due to inventions of science. अब देखिए यहाँ पे क्या बात हो गई, यहाँ पे बात हो गई दी होल वर्ल्ड, बोलने में ही हम क्या बोलते हैं, दी होल वर्ल्ड। और वर्ल्ड से पहले आपको पता होगा कल हमने कुछ रूल पढ़े थे कि जब भी हम किसी यूनिक वर्ड के बारे में बात करते हैं, चाहे हेवन हो गया, हेल हो गया, इनसे पहले तो खैर आर्टिकल का यूज़ नहीं होता, लेकिन वर्ल्ड ऐसा वर्ड है जिससे पहले हम किसका यूज़ करते हैं, आर्टिकल द का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं, आर्टिकल द का यूज़ करते हैं। सो एरर पार्ट क्या हो गया, ऑप्शन ए। यहाँ पे आना चाहिए था दी होल वर्ल्ड इज, क्योंकि पूरे वर्ल्ड को डिनोट किया गया है, तो पूरे वर्ल्ड के लिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, आर्टिकल द का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है the answer to all the sufferings of human beings lies in the science, कि भाई जो आंसर है ना कि जो लोग भी सफ़र कर रहे हैं ह्यूमन बींग्स, वो किस पे डिपेंड करता है, लाइज करता है साइंस पे। और यहाँ पे साइंस क्या है, सब्जेक्ट है। मैंने आपको कहा था कि जब भी हम नेशनैलिटी की बात करते हैं तो नेशनैलिटी से पहले हम आर्टिकल द का यूज़ करते हैं, लेकिन जब भी हम लैंग्वेज की बात करें, बीमारियों की बात करें, ठीक है, तो उससे पहले हम कभी भी भाषा की बात करें या किसी भी मील की बात कर रहे हैं या द्वीप की, मतलब इनसे पहले हम किसका यूज़ नहीं करते। द्वीप के साथ तो करते हैं खैर, लेकिन इनके साथ हम किसका यूज़ नहीं करते, आर्टिकल ए और ए एन, मतलब आर्टिकल का ही यूज़ नहीं करते। तो साइंस से पहले यहाँ पे क्या नहीं आना चाहिए था, आर्टिकल का यूज़ नहीं होना चाहिए था। सो हमारा एरर पार्ट क्या हो गया, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the police should exercise their authority with little bit of sensitivity. अब देखिए सेंटेंस ने क्या कहा और यहाँ पे आना चाहिए डी, नो एरर। अब देखिए सेंटेंस क्या कह रहा है, पुलिस को क्या करना चाहिए, उनकी अथॉरिटी पे थोड़ा सा मतलब सेंसिटिविटी पे ध्यान देना चाहिए। तो अब देखिए यहाँ पे बात क्या कर, अब देखिए मैंने अभी ही आपको केस समझाया लिटिल, अ लिटिल और the little का। देखिए लिटिल किसको बताता है कि भाई बिल्कुल भी ना के बराबर सेंसिटिविटी पे ध्यान देने की जरूरत है, ना के बराबर तो नहीं होगी, मतलब थोड़ा सा हमको पुलिस को क्या करना चाहिए, अपनी अथॉरिटी पे थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। तो थोड़े से ध्यान के लिए हम क्या लगाएंगे, अ लिटिल लगाएंगे, ना कि the little, with a little bit of sensitivity. तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, ऑप्शन बी में एरर होना चाहिए था, लिटिल अ लिटिल, मतलब देखिए छोटे छोटे से एरर है। अगर आप वही, मतलब इसलिए मैंने आपको कीवर्ड पे बताया, अगर कीवर्ड देखोगे ना आपको सारे एरर ऐसे ही समझ आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है this is most important lesson which we will have to study very carefully. यह सबसे इंपॉर्टेंट लेसन है जिसको हमें क्या करना है, बहुत ही केयरफुली ध्यानपूर्वक से पढ़ना है। तो अब देखिए this is most important, most क्या है, नॉर्मल डिग्री, मोर किसको बताता है, कंपैरेटिव डिग्री को, मोस्ट किसको, मतलब important, more important, most important होता है। Important positive degree, more important comparative degree, most important क्या होती है, सुपरलेटिव डिग्री।
और सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा किसकी ज़रूरत पड़ती है? आर्टिकल the की ज़रूरत पड़ती है। ये रूल मैंने एडजेक्टिव में भी क्लियर किया था, तो इसलिए हमारा एरर पार्ट क्या हो गया? Option B. नेक्स्ट है the Gangas is for North India what Krishna is for South India. भाई गंगा किसकी है? नॉर्थ इंडिया की, नॉर्थ इंडिया के लिए है, और साउथ इंडिया के लिए कौन सी है? कृष्णा। तो मैंने आपको कहा था जब हमको रिवर डिफाइन करके बता दे और हमको रिवर कंफर्म करके बता रहा है, हमारे लिए डेफिनेट है, तो उससे पहले हम किसका यूज़ करते हैं? आर्टिकल the का यूज़ करते हैं। गंगाज के साथ तो उसने द लगा दिया, लेकिन यहाँ पे कृष्णा भी क्या है? एक नदी का नाम है, रिवर का नाम है। कृष्णा, गंगा, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, ये सारी की सारी नदियों के नाम है। तो इससे पहले भी हम किसका यूज़ करेंगे? आर्टिकल the का यूज़ करेंगे। और एरर पार्ट क्या हो गया? ऑप्शन सी पार्ट हो गया। नेक्स्ट है my teacher said that sun is a star. अब देखिए ये तो आपको पता है कि कोई भी यूनिक नाउन आ जाता है, यूनिक क्या नाउन क्या होते हैं? वर्ल्ड हो गया, सन हो गया, मून हो गया, स्टार्स हो गया, इनसे पहले हम हमेशा क्या लगाते हैं? आर्टिकल the का यूज़ करते हैं। और आप पढ़ के देखिए, जब हम बोलते हैं ना the sun rises in the east, तो हम तब भी क्या करते हैं भाई? सन से पहले, मून से पहले आर्टिकल the का यूज़ करते हैं। तो एरर पार्ट क्या हो गया? Option B. छोटा छोटा सा देखिए, my teacher क्या है यहाँ पे? सब्जेक्ट है, सेड किसको बता रहा है? पास्ट डिग्री को, और फिर भी है किसमें? नरेशन में, क्योंकि कोमा इन्वर्टेड कोमास की जगह इसने क्या लगाया? That. Narration भी बोल सकते हैं और इसको कंजंक्शन भी बोल सकते हैं, क्योंकि दैट किसका काम कर रहा है? जोड़ने का काम कर रहा है। और फिर यहाँ पे एरर पार्ट क्या था? आर्टिकल का ही एरर था। नेक्स्ट है due to its beauty Kashmir is known as Switzerland of India. कि भाई ड्यू उसकी ब्यूटी की वजह से उसको कश्मीर किसकी, किस नाम से जाना जाता है? कश्मीर अपनी ब्यूटी की, ब्यूटी की वजह से ना किस नाम से जाना जाता है? Switzerland of India. डेफिनेट चीज़ बता दी गई हमारे लिए। जब भी हमारे लिए कोई चीज़ डेफिनेट हो जाती है तो हम उससे पहले किसका यूज़ करते हैं? आर्टिकल the का यूज़ करते हैं। इसलिए एरर पार्ट क्या था? Option C. आर्टिकल टॉपिक लिखने में बहुत बड़ा था जिसमें एक्सेप्शनल केसेस थे, बस ये हमें ये याद करना है डेफिनेट और इनडेफिनेट जो एक्सेप्शनल केसेस थे वो मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट है most of the people of southern India not known the Hindi. कि भाई बहुत से लोग जो है साउथर्न इंडिया में वो क्या नहीं जानते? हिंदी नहीं जानते। क्या हिंदी यहाँ पे नेशनैलिटी को डिनोट कर रहे हैं? नहीं। लेकिन अगर कोई भी वर्ड जब नेशनैलिटी को डिनोट करता है, चाहे दी इंग्लिश आ गया, दी फ्रेंच आ गया, वो पूरी नेशनैलिटी को डिनोट करे। जब भी नेशनैलिटी को डिनोट करे तब तो हम आर्टिकल the का यूज़ करते हैं। लेकिन वो किसकी बात कर रहा है कि भाई काफ़ी सारे लोग जो साउथर्न इंडिया में वो हिंदी नहीं जानते। यहाँ पे जो हिंदी है ना वो नेशनैलिटी नहीं है, यहाँ पे वो क्या है? लैंग्वेज है। और लैंग्वेज से पहले हम किसका यूज़ नहीं करते, कभी भी आर्टिकल का या आर्टिकल the का यूज़ नहीं करते, मतलब आर्टिकल का यूज़ करते नहीं है पर आर्टिकल the का यूज़ नहीं करते। तो ये था हमारा एक एक्सेप्शनल केस कल की क्लास का। तो यहाँ पे हमारा एरर पार्ट क्या हो गया? Option C.
नेक्स्ट है he went for the lunch at 1 P M and then return, कि उस वह कहाँ गया था, लंच के लिए गया था, कब, टाइम दिया गया है 1 पी एम एंड then उसके बाद क्या हुआ, फिर वो वहाँ से वापस आ गया। अब देखिए यहाँ पे क्या है, लंच। मैंने आपको कहा था किसी भी मील से पहले हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं। मील से पहले, विषयों से पहले, काफ़ी सारी चीज़ें, एक पूरी लिस्ट थी वहाँ पे जिससे पहले हम आर्टिकल, लैंग्वेज से पहले हम किसका यूज़ नहीं करते हैं, किसी भी विषय से पहले, सब्जेक्ट से पहले हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पे लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट कुछ भी आ जाता तो हम इससे पहले क्या यूज़ नहीं करते, आर्टिकल दा का यूज़ नहीं करते। तो एरर पार्ट क्या हो गया, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है every morning the sun rises in the east. दिशाओं के नाम से पहले हमेशा आर्टिकल का यूज किया जाता है, यूनिक नाउन से पहले हमेशा आर्टिकल का यूज किया जाता है, आर्टिकल दा का। हर सुबह क्या होता है, सन कहाँ से निकलता है, ईस्ट से, यानी पूरब से निकलता है। और सन क्या है, यूनिक नाउन है, इसलिए इससे पहले हम क्या लगाएँगे, आर्टिकल का यूज करेंगे, बिल्कुल दे रखा है। उसके बाद उसने कहा राइजेस, एवरी वर्ड क्या है, subject, each, every, someone, no one, ये सारे वर्ड क्या होते हैं, सिंगुलर। अपने साथ वर्ब भी क्या लेते हैं, सिंगुलर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस ई आई एस दिया है, बिल्कुल सही है। उसके बाद बोल दिया इन ईस्ट, ईस्ट क्या है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, किसको बता रहा है, डायरेक्शन यानी दिशा, दिशा को बता रहा है। और दिशा से पहले हम किसका यूज करते हैं, आर्टिकल दा का यूज करते हैं। तो हमारा एरर पार्ट क्या हो गया, ऑप्शन सी हो गया। यानी जब भी कोई दिशा आ जाए तो उससे पहले हम आर्टिकल का यूज करते हैं, लेकिन अगर नॉर्थ, नॉर्थन, साउथन ये सब आ जाते हैं तो इनके साथ हम आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं। नेक्स्ट है he is best player in India, कि भाई वह क्या है, इंडिया का सबसे बेस्ट प्लेयर है। गुड बेटर बेस्ट होता है, good positive degree, better comparative degree, best superlative degree, और सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा आर्टिकल दा का यूज होता है। अगर आपको ये रूल कीवर्ड पे याद है ना तो आपको इजीली एरर पार्ट आराम से मिल जाएगा और आप अपना इजीली एरर ढूंढ पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है when I met him the couple of days back he was writing a new book, कि जब मैं उससे मिला था तो वो क्या कर रहा था, कुछ दिनों बाद पहले तो वह क्या कर रहा था, एक बुक लिख रहा था, जब वो कुछ दिन पहले उनसे मिला था। आपको याद होगा मैंने कुछ फ्रेजेस वर्ड बताए थे, कुछ ऐसे फ्रेज जिनसे मतलब जिनके साथ हम आर्टिकल का यूज नहीं करते, और कुछ वर्ड ऐसे बताए थे जिनके साथ हम आर्टिकल का यूज करते हैं। ये उन्हीं का है। कपल ऑफ डेज से पहले हम किसका यूज करते हैं, आर्टिकल का यूज तो करते हैं, लेकिन यहाँ पे द नहीं आएगा क्योंकि हमें वो दिन नहीं पता कौन से दिन, डेफिनेट नहीं है हमारे लिए, तो हम आर्टिकल किसका यूज करेंगे, ए और ए एन का। सी का साउंड आ रहा है, स का, कपल, मतलब सी मतलब क्या है, हमारा जो व्यंजन है कॉन्सोनेंट है वो लेटर क्या है? सी, वोवल साउंड में से तो नहीं है, और फिर भी एक बार प्रोनाउंस करके देख लेते हैं। कपल ऑफ डेज में साउंड किसका आ रहा है? क का, इसलिए हम आर्टिकल एन का यूज नहीं करेंगे, किसका यूज करेंगे? ए का। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए था? ए, और एरर पार्ट क्या हो गया? ऑप्शन बी। तो ये थे हमारे कुछ आर्टिकल के एरर्स, जिसमें से आपके जो जो रूल अगर छूट गए थे वो मैंने आज करा दिए। तो मेन कॉन्सेप्ट क्या है? डेफिनेट और इनडेफिनेट चीज़ का एक्सेप्शनल के साथ साथ करा दिए। तो हमारा जो पूरा टॉपिक है आर्टिकल का वो कंप्लीट हो चुका है। तो आपका वन टू सिक्सटी डेज़ का जो प्लान है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है, जिसमें से जो भी मेन टॉपिक थे सब कंप्लीट हो गए हैं। देखिए मैंने प्री पोजीशन को सिक्सटी डे में काउंट नहीं किया क्योंकि प्री पोजीशन थोड़ा सा, थोड़ा नहीं काफ़ी बड़ा टॉपिक है, जिसमें मैंने फ्रेजल वर्ब, वर्ब भी ऐड करी है। फ्रेजल वर्ड्स जो होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वो प्री पोजीशन को ही डिनोट करते हैं, तो इसलिए मैंने उससे आप अपना क्लोज टेस्ट भी निपटा सकते हो, फिलिंग इन द ब्लैंक्स भी निपटा सकते हो और फिक्स्ड प्री पोजीशन भी निपटा सकते हो। इसलिए मैंने प्री पोजीशन को एक अलग कॉन्सेप्ट में रखा है, जिससे आप जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें प्री पोजीशन के लिए आपको कुछ और देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आज का अपना टाइम देने के लिए थैंक यू। आपका पूरा ग्रामर का जो पोर्शन है वो कंप्लीट हो चुका है with error, with practice set, with एक एक रूल, मतलब एक भी ऐसा रूल नहीं है जो छूट गया है। तो आज का अपना टाइम देने के लिए थैंक यू। मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ preposition. Thank you so much.